है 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 आप सब स्वागत है आपके और हमारे यूट्यूब चुनल एसेश्टी मोटर्स पर और आज अपने सामने खड़ी हुई यह अपनी ओला स्वन प्रो भाईयो अपनी जो हमने कुछी दिन पहले ली थी तो भाईयो आज मैं दिखाने वाला हूं इस वीडियो में इस गा सबस्क्राइब करें तो आज मैं इस गाड़ी में चैक करने वाला हूं इसकी टॉप स्पीड कितनी होने वाली है वहीं अगर मैं बात करता हूं सबसे पहले मैं आपको एक वार्णिंग देना चाहता हूं बताना चाहता हूं कि भाईयो इस चीज को आप घर पे कभी भी ट्राय मत करना मैं अपने रिस्क पर रहा हूं और मैं बिल्कु सेफली कर रहा हूं ऐसा नहीं है कि मैं अंदा दून कहीं भी भगाया जा रहा हूं बिल्कुल जैसा मुझे लगेगा उसी हिसाब से मैं गाड़ी को भगाऊंगा ऐसा नहीं कि उल्टी सीधी कहीं भगा रहे हैं जाख्र आपने दोस्तों के साथ और बता ना यहां बाईय कासी नहीं अपने दोस्तों को जो लेने का प्लानiban रहा है स्टार्ट खड़ी अपनी ओला स्वन प्रोलते हैं राइड पे मैं लगाता हूं इसका सबसे पहले इको मोड में टेस्ट करते हैं कि को मोड में कितनी जाने वाली यह गाड़ी यहां से मैं चेंज कर सकता हूं इसको यह अब है नॉर्मल और इको जो है न दबा के रखना पड़ता है चेक करते हैं करते हैं अपनी इस्टार्ट वीडियो को और देखते हैं कितना जाती एको मोड पे स्पीड जो है न बहुत हलके पगड़ती है यह इको मोड पे इतनी ज्यादा तेज स्पीड नहीं पगड़ती है अच्छा मैंने आपको बताया था इको मोड पे 42 की स्पीड है मैक्सिमम उससे उपर नहीं जाती है तो आप जैसे अब देख रहोगे यह 42 की स्पीड पे प्र बात करते हैं बात करते हैं नॉर्मल मोड की तो नॉर्मल मोड में देखते हैं कितनी आने वाली है तो भाईयू मैं लगाता हूँ यहां से इसका नॉर्मल मोड देखो यहां पर आप देख रहोगी नॉर्मल मोड आ चुगा है अब भगाते हैं इसको कितना भागती है नॉर्मल मोड में तो भाईयू देखो 30 35 40 50 हो गई भाई अब गई वाई अब अगल में ट्रक जा रहा है ट्रक दिखा दो रगभी जा रहा है बहुत खतरना की स्पीड में इसकी अगतर की स्पीड में चल रहा है अस्ती ट्रक वाला अस्ती मैक्सिमम में इसकी अग्यासी नॉर्मल दें और आप देख सकते हो वाईओ दो मोड में में देख लिए कि दो मोड में हमारी ओला एसस वन प्रो कितनी चलती है तो भाईओ जैसे कि आपने पहले मौड में देखा eco mode में 42 की speed है लेकिन बहूत हलके हलके चलती है लेकिन बार्यों Eco mode में जो है नay range बहुत अच्छी कासी निकाल के देती है कितनी लगभग 140 km मैं खुद निकाल ली है मैंने भाइ 120 km चल जाती है a normal mode में 80fps PR मैक्सिमम अभी हमने देखी हैい 80 Μ fool 패 कजा बहुत गजब गाड़ी है यार ये कीन मानना एक बार पैसे जरूर लगेंगे एक लाग पैनतालिस जार रुपे लेकिन भाई आपको बहुत मजा आने वाला है इस गाड़ी को लेकर राइट करने में बहुत साथ अब बात आती है इस पोड़ मोड लगा दिया है अब करते हैं और देखते हैं यह कितनी भागने वाली आप इस पोड़ मोड में आगे कुछ नहीं है रोड बिल्कुल खाली है बगा के देखते हैं कितनी बागेगी यह गाड़ी हमारी सब्सक्राइब कर लेना और भाइयो इस मेहनत के लिए सब्सक्राइब तो जरूर कर लेना भाइयो नाइंटी फाइब स्पोर्ट मोड में तो बाइयो आपने देखते हैं सब्सक्राइब कर लेता हूं इस पोर्ट मोड में 95 की स्पीड या रही है बाइयो क्या बाद है मतलब इस स्पीड बहुत ज़्यादा तेज पकड़ती है एकदम 95 की स्पीड मतलब यह मानलो भाई हमने एक किलोमीटर भी कवर नीग और एक किलोमीटर से कम में ही बाईयो 95 की Speed Cover कर लिक क्या बात है वाई मानना पड़ेगा वई इस बात को दो के Speed पकड़ने के मावले में Electric गाड़ी का कोई मुगाबला नहीं है वह बहुत तेज निगलती है गाड़ी मानना पड़ेगा इस बात को दो तो यह तो ओगी Eco Normal और पोड़ मोड़ अब एक मोड़ और बचा है हाइपर मोड उसको लगा के देखते हैं उसमें कितनी जाती है भाईयो जाने को उसमें 120 कंपनी किलेम करती है अब देखते हैं जादी कितनी है गाड़ी पर हम जो है ना दो बंदे बैठे हैं क्योंकि एक ने बाई कैमरा पगड़ है और मैं गाड़ी चला रहा हूं तो भाईयो देखो ना पिछे भी है नहीं वह उतरी है वह कैमरे में नहीं आना चाहता उसे बहुत सर्म लगती है तो भाईयो अब दो बंदे बैठे हैं चलाते हैं इसको हाइपर मोड में देखते हैं कितनी भागती है छोटी सी वीडियो और देखो 1.8 किलोमेटर हमारी चली हुई यह भी गाड़ी और देखते हैं इसमें कितना हमारा लगने वाला है भाई कितनी डिस्टेंस में हमारी गाड़ी मैक्समम स्पीड पगड़ लेगी तो भाईयो देखो भाई 50 की स्पीड का तो पता ही नहीं चलता है एक पर मोड मे अब आप देखते रहना बस मैं बोलूंगा कम थोड़ा सा क्योंकि मुझे टाड़ी पर ध्यान जादा रखना है अंड्रेड होगी है वाई अब देखते हैं आगे अभी मोड जब निकल जाएगा बहाते हैं और आगे प्रणाट जाएगे इतनी तेज में बाई बिल्कु शेफ गाड चला रहा हूं मैं ऐसा नहीं कि बढ़ी उल्टी सीदी अंट संट भगाने में लगा हूँ बिल्कु सेफ गाड़ी चला रहा हूं बाई आप घर पर ट्राइम मत करना बिलकुल भी मैं आप अब बाई तो अब थोड़ा से नहीं पर आप एक घसबा टाइप का आई इसको पार करते हैं और इसको पार करने के बाद फिर आगे हाईवे हैं उसमें बागे देए कितना बाएगी 106 तो अभी तक हमने कवर कर ली थी अब आगे चलके देखते हैं कितनी और जाने वाली य गाड़ी हमारी नॉर्मल यार भॉई इस पीड बहुत जादा थे इस पखड़ती अपनी ओला स्वन प्रोव इस पीड के मामले में कोई तोड नहीं है गाड़ी गाड़ी का देखो अब भाई 90 तो ऐसे ही पखड़ लेती है बिल्कुल पता ही जलता कि 90 की स्पीड पर चल रही है गाड़ी तो भाई यो सामने रोड बिल्कुल खुला है और करते हैं स्टार्ट अपनी राइड को कंटिन्यू बगा के देखते हैं कितनी भागने वाली है आइड़ी पाई 90 का तो पता ही जलता कितनी देर में हो जाती है तो है हुआ है 102 वन इन दूप निटू है थिर भाई भाई 107 वन दूप नाइंट वाई क्या वाज़ा सबस्क्राइब को बहुत ज्यादा स्पीड है के इंदर तो भाईो गाड़ी को स्लो करता हूं बहुत पढ़के एक左 दस की स्पीड 1100 की स्पीड मैक्सिमुम मैंने इसको भागा लिया लेकिन भागते हुए ऐसा लग रहा है कि भाई बहुत जादा तेज है गाड़ी तो भाईयो देखो अपने सामने खड़िए ओला सवन प्रो भाईयो स्पीड आपने देखी 111 की स्पीड ऐसे पगड़ ली पता ही नी चला यार गाड़ी में जैसे मैं आपको बताया था 1.8 किलो मिटर थी और अभी 5.3 किलो मिटर होगी है क्यों हमने बीच में कजबा जो पड़ा था ना वह भी आगे था उसको भी क्रॉस किया आपने देखा हाइपर मोड में 111 की स्पीड मैंने भगा ली थी और उससे भी जादा बागने को तयार थी अभी यह गाड़ी बहुत स्पीड पर यह गाड़ी मानना पड़ेगा वैसे इतनी भगानी नहीं चाहिए लेकिन मैं भगा रहा था सिर्फ यह बताने के लिए कि यह कितनी चलने वादी अपनी गाड़ी तो भाईयों आपने देखा सारी चीज़े बताई है करके बस घर पर आप ट्राय बिल्कुल भी ज्यादा इतना पिकव आपको किसी गाड़ी में बाइक में नहीं मिलेगा जो स्पोर्ट्स बाइक होती है उनको छोड़के वो तो एक अलगी होगी न लेकिन नॉर्मल अगर हम 150 CC गाड़ी की भी अगर बात करता हूं ना तो इनीशियल पावर आपको इसके मुकाबले नही नहीं देखने को मिलने वाली है किसी भी गाड़ी में तो भाईयों अपनी ओला सब्सक्राइब के साथ आज आपने देखा नॉर्मल मोड में इको मोड में स्पोर्ट मोड में और हाइपर मोड में बता भी देता हूं 42 80 95 और 120 भाई अराम से चली जाएगी मैंने नहीं बगा आने का 111 की स्पीड में ऐसा लग रहा जैसा भाई तूफान की तरह निकल रही गाड़ी सूँ पता ही नहीं चल रहा यार बहुत तेज भाग रही गाड़ी तो भाई हुए एक स्पीड के साथ करते हैं वीडियो को यहीं पर अगर वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई तो अगर आई तो आई तो आई प्रावका रहा दो रहा जाई तो आई तो आउ का तो आई तो आई या तोचा हाए।